Everyone, welcome back to Vishesh Classes. अभी जो हम जो लेक्चर करेंगे वो हम करेंगे hpsc pgt computer science का। बट ये मैं आपको इलेवेंथ की NCERT से करा रही हूँ, क्योंकि अगर आप hpsc pgt computer science का सिलेबस देखोगे तो ये ऑलमोस्ट इलेवेंथ और ट्वेल्थ की NCERT है, ठीक है। तो हम शुरू करते हैं कि मैं आपको बीच बीच में से टॉपिक करा रही हूँ क्योंकि मुझे लग रहा है क्योंकि एज ए सब्जेक्टिव है, बट मैं फ़र्स्ट आपको कंप्लीट कराऊंगी। फ़र्स्ट मतलब जो भी आपके सिलेबस में फ़र्स्ट दिया हुआ है कि बाइट वाला जो भी है, मेमोरी वाला जो भी है, कंप्यूटर से रिलेटेड जो भी है, तो हम तो मैं उसमें सबसे पहले आपको कंप्यूटर कवर करा रही हूँ, मतलब software, उसमें भी हम पहले software कवर करेंगे क्योंकि एक लेंथी टॉपिक है और अगर हम सब्जेक्टिव वाइज देखें तो ये मतलब आपको दे भी सकते हैं, हालांकि आ तो कुछ भी सकता है पर फिर भी क्योंकि ज़्यादा टाइम नहीं है तो मैं कोशिश करूँगी कितना आपको कंप्लीट करा सकूँ। तो अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। वहाँ से आप, यहाँ से आपको और भी जो वीडियोस हैं वो मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुकी हूँ। हालांकि software से रिलेटेड ऑलरेडी मेरे चैनल पे वीडियो है, पर स्टिल आप वहाँ पे अगर आपको नए सिरे से प्रैक्टिस करनी है या कुछ भी है तो आप देख सकते हैं। और ये इलेवेंथ के स्टूडेंट्स के लिए भी बेनिफिशियल है। तो शुरू करते हैं। फर्स्ट आता है software. देखो अभी तक इसने बोला है क्योंकि इस NCERT में ये फिजिकल कंपोनेंट्स ऑलरेडी पहले करा चुका है। इस NCERT आपको नॉर्मल आप गूगल करोगे तो वहाँ से आपको मिल जाएगा, आपको एक एक चैप्टर की पीडीएफ मिल जाएगी, ठीक है। तो इसने बोला है कि जो देखो कोई भी कंप्यूटर सिस्टम है हार्डवेयर और software से के कॉम्बिनेशन से मिलके बनता है, बट अगर हम सिर्फ हार्डवेयर हार्डवेयर ले रहे हैं या सिर्फ software ले रहे हैं तो दोनों का आपस में कोई यूज़ नहीं है, वो दोनों मिलके ही टास्क करते हैं, ठीक है। तो हार्डवेयर का अपना कोई अपने उससे यूज़ नहीं है, हार्डवेयर को कोई ना कोई सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन ही ऑपरेट करेंगे, ठीक है। तो इन्हीं सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन को हम क्या बोलते हैं, software बोलते हैं। ये एक कंपोनेंट है कंप्यूटर सिस्टम का जिसको हम ना तो टच कर सकते ना ही हम फिजिकली इसको देख सकते हैं। जैसे कि हम कोई भी हार्डवेयर कंपोनेंट है जैसे कि कीबोर्ड है, माउस है, इसको तो हम टच कर सकते हैं ना, पर हम software को टच नहीं कर सकते, ना ही उसको फिजिकली देख सकते, ठीक है। इसमें क्या आएगी, वो इंस्ट्रक्शन और डेटा आएगा जो भी प्रोसेस होता है यूजिंग कंप्यूटर हार्डवेयर। तो कंप्यूटर software और हार्डवेयर दोनों मिलकर उस टास्क को पूरा करेंगे, ठीक है। The software compromise a set of instruction which on execution deliver the desired outcome. In other words, each software is written for some computational purpose. Some example of software include operating system like Ubuntu, word processing tool like LibreOffice or Microsoft Word, video player like VLC uh, player, photo editors like GIMP and LibreOffice Draw. So इसने क्या बोला है कि एक software है उसमें कुछ इंस्ट्रक्शन होती हैं जो एग्जीक्यूशन, जब आप उसको एग्जीक्यूट करोगे तो आपको एक डिज़ायर्ड आउटकम देगा, ठीक है। अगर हम अदर वर्ड्स में बोलें तो हर एक software कुछ कंप्यूटेशनल पर्पज़ के लिए ही यूज़ होता है। एग्जाम्पल हैं जैसे कि अगर हम Operating System का एग्जाम्पल लें तो हमारी उबंटू है जो Linux है, Windows है, वर्ड प्रोसेसिंग टूल है, वीडियो प्लेयर है, तो ये सारे आपके क्या हैं, software ही हैं, ठीक है। सो एक डॉक्यूमेंट और image stored on the hard disk और pen drive is referred to a soft copy. Once printed the document on image is called hard copy. यहाँ पे तो सिर्फ नॉर्मल आपको सॉफ्ट कॉपी और हार्ड कॉपी के बारे में बताया गया है कि कोई भी डॉक्यूमेंट और जो आपके हार्ड डिस्क और पेन ड्राइव में है उसको हम सॉफ्ट कॉपी बोलते हैं। जब आप उसको प्रिंट कर लेते हो तो उस इमेज को उसको हम हार्ड कॉपी बोलना शुरू कर देते हैं, ठीक है। अब ये तो बात होगी कि software है क्या, पर हमें ज़रूरत क्यों पड़ी software की, अब हम ये बात करेंगे, ठीक है। तो जो सोल पर्पस है software का वो क्या था, कंप्यूटर को ज़्यादा मतलब कंप्यूटर हार्डवेयर को यूज़फुल और ऑपरेशनल बनाना, ठीक है। अब software को पता है कि कैसे जो difficult difficult different hardware component है कंप्यूटर के, कैसे काम करेंगे और कैसे कम्युनिकेट करेंगे, किसके साथ, हमारे साथ जो हम उसको यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। हम हार्डवेयर को इंस्ट्रक्शन नहीं दे सकते, पर software एक एक्ट करता है interface between human user and hardware. मतलब वो बताएगा इस हार्डवेयर को कि नहीं आप ऐसे करो, मतलब ये software बताएगा कि हार्डवेयर को नहीं आपको ऐसे प्रोसेस करना है, और हमें हम जो एंड यूज़र है उसको एक डिज़ायर्ड रिजल्ट ला के देगा, ठीक है। So depending on the mode of interaction with hardware and functions to be performed, the software can be broadly cater-, uh, classified into three categories. So जो भी mode of interaction रहेगा hardware के साथ, तो हम उसको software को कितने पार्ट में डिवाइड कर देते हैं, three. That is system software, programming tools and application software. फिर से देख लेते हैं कि क्या है कि तीन, अ, जो भी हमने देखा कि software की नीड क्या है, क्योंकि हार्डवेयर खुद से तो कुछ कर नहीं सकता, तो उस हार्डवेयर के अलग-अलग कंपोनेंट को काम कराने के लिए हमें किसकी ज़रूरत पड़ी, software की ज़रूरत पड़ी। तो अब software एक्ट करेगा एज ए इंटरफेस किसके बीच में, हार्डवेयर और यूज़र्स के बीच में, ठीक है। सो हमारे पास क्या है कि बेसिकली थ्री कैटेगरीज हैं, system software, programming tools और application software. तो हम सबसे पहले करेंगे system software. System software में क्या होता है कि that provides a basic functionality to operate a computer by interacting directly with its constituent hardware is termed as system software. मतलब कि जो बेसिक फंक्शनैलिटी पे काम करता है, जो ऑपरेट करने में हेल्प कराता है हमारे कंप्यूटर का, डायरेक्टली हम किससे इंटरेक्ट कर सकते हैं, कंप्यूटर से और उसके हार्डवेयर से, उसको हम क्या बोलते हैं, system software. मतलब एक system software को पता होगा कि कैसे ऑपरेट करना है और कैसे डिफरेंट डिफरेंट हार्डवेयर कंपोनेंट को यूज़ करना है। ये हमें क्या प्रोवाइड कराएगा, सर्विसेज और सम अदर software. और एग्जाम्पल ऑफ system software क्या है? Operating system, system utilities, device driver etcetera. अब हम इनको अलग अलग देखेंगे, ठीक है। तो देखो तीन पार्ट थे पहले किसके, आपके software के, system software, programming tools और Application. अब system software में भी आगे तीन पार्ट हैं, अ, क्या क्या है? Operating system, system utilities और device driver. मतलब कि कौन से ये system software के कौन से होते हैं जिनको पता है कि हार्डवेयर कैसे ऑपरेट करेगा और हमें उसको कैसे कैसे यूज़ करना है। तो फर्स्ट आता है Operating System. जैसे कि आपको नाम से ही पता लग रहा है, Operating System एक सॉफ्ट सिस्टम है, अ, system software है जो ऑपरेट करता है कंप्यूटर को। Operating system most basic system software है जिसके, जिसके, अ, अगर ये ना हो तो और कोई भी software काम नहीं करेगा। जैसे कि आप एंड्रॉयड ही मान लो, अब आप एंड्रॉयड फ़ोन लेते हो, अगर उसमें एंड्रॉयड ही नहीं है तो एंड्रो आपका काम थोड़ी करेगा। मतलब क्या कहते हैं कि Operating System करप्ट हो गया, बोलते हैं ना कि Windows ही नहीं होगी तो आप चलाओगे कैसे, तो और software और हार्डवेयर कैसे काम करेंगे। हार्डवेयर तो फिर भी काम करेगा पर software तो कुछ भी काम नहीं करेगा ना उस टाइम पे। तो जो Operating System है वो, वो क्या करती है, बाकी सारे Application प्रोग्राम भी प्रोवाइड करती है और आपको क्या प्रोवाइड करेगी, एक्सेस और सिक्योरिटी। कुछ एग्जाम्पल क्या है पॉपुलर सिस्टम के, Operating System के, Windows, Linux, Ubuntu, Fedora, Android, iOS etcetera, ठीक है। नेक्स्ट आता है सिस्टम यूटिलिटी। जो software यूज़ होते हैं मेंटेनेंस और कॉन्फ़िगरेशन के लिए Computer System की, उसको हम बोलते हैं सिस्टम यूटिलिटी। जैसे कि कुछ है, जैसे कि वो खुद से ही डीफ्रेगमेंट करके दे देगा आपको, फॉर्मेट करके दे देगा, सिस्टम को रिस्टोर कैसे करना है उसकी यूटिलिटी। तो मतलब कि जो आप मेंटेनेंस और कॉन्फ़िगरेशन के लिए यूज़ होते हो, पर कुछ सेट ऑफ यूटिलिटी हैं जो Operating System के साथ नहीं होते, पर हम उनको यूज़ करते हैं फिर भी, ताकि हमारे सिस्टम, अपने हमारे परफॉर्मेंस बढ़े, हमारे सिस्टम की परफॉर्मेंस बढ़े। For example antivirus software, disk cleaner tool, disk compression software tool. So ये सब किसमें आते हैं आपके system utilities में, ठीक है। नेक्स्ट आता है device driver. अभी देखो जैसे कि नेम सिग्निफाई कर रहा है, जो पर्पस है device driver का वो क्या है कि इंश्योर करना कि proper functioning of a particular device, कि वो एक डिवाइस है वो पर्टिकुलर, अ, वो प्रॉपर फंक्शन कर रहा है क्या नहीं। When it comes to overall working of computer system, the operating system does the work. जब ये ओवरऑल वर्किंग पे आता है Computer System की, तो Operating System ही ये काम करता है। बट हर, हर रोज़ नए डिवाइसेस आ रहे हैं, नए कंपोनेंट्स ऐड हो रहे हैं Computer System में, तो Operating System अकेला इन सबको नहीं संभाल सकता। अकेला इन सबको, मतलब हमें क्या चाहिए, न्यू डिवाइसेस चाहिए जहाँ पे डिवाइस की क्या हो, डाइवर्स करेक्टरिस्टिक हो, ठीक है। सो रिस्पॉन्सिबिलिटी करना फॉर ओवरऑल कंट्रोल, ऑपरेशन और मैनेजमेंट पर्टिकुलर डिवाइस का हार्डवेयर लेवल पे, हम उसको क्या बोलते हैं, device driver. तो device driver किसके बीच में इंटरफेस का काम करता है, Operating System और डिवाइस के बीच में, ठीक है।
देखो जैसे कि हमें, अगर हम एक एग्जांपल देखें तो ये यूज़र है, यूज़र इंटरफेस है, यहाँ पे हमारे सारे software हैं जो कि आपको दिख रहे होंगे, यहाँ पे हमारे सारे software हैं, ठीक है। Application software, programming tools, वो किसके साथ काम करती हैं, system utility, operating system, device driver, जो भी आपकी system software हैं, ठीक है। मतलब यूज़र डायरेक्टली इंटर कर लेता है और उसके बाद आपके freeware, कुछ open source software भी हैं, तो यहाँ से हम इसको ईजिली कैटेगराइज कर सकते हैं, ठीक है। अब वापस आते हैं device driver पे। तो device driver किसके बीच में एक्ट करता है, ऑपरेटिंग सिस्टम और डिवाइस के बीच में, ठीक है। ये हमें रिक्वायर्ड सर्विस देगा by hiding the operation performed at hardware level. मतलब ये आपको ये नहीं बताएगा कि हार्ड लेवल, हार्डवेयर लेवल पे कैसे परफॉर्म हुआ है फंक्शन, ठीक है। जैसे कि एक trasnlator है तो एक device driver भी क्या है, एक मीडिएटर एक्ट करता है ऑपरेटिंग सिस्टम और अटैच्ड डिवाइस के बीच में, ठीक है। नेक्स्ट आता है अब आपके पास programming tools. Programming tools किसका हिस्सा था, software का। हम कर चुके थे, क्या कर चुके हैं हम, system software. System software में हम उसके तीन जो भी हमने देखा था कि क्या है, operating system, system utilities और device drivers, ठीक है। नेक्स्ट आता है programming tools. मतलब अगर आपको कुछ काम कराना है कंप्यूटर से तो हमें उसको इंस्ट्रक्शन देनी पड़ेगी which are applied on the input data to get the desired outcome, ताकि मतलब वो जो आपकी इंस्ट्रक्शन है वो इनपुट डेटा पे होगी और आपको डिज़ायर्ड आउटकम उसका मिल जाएगा, ठीक है। Computer languages are developed for writing this instruction. It is important to understand here that computer and human understand completely different language, ठीक है। मतलब देखो ऑब्वियसली अब कंप्यूटर हमारी लैंग्वेज नहीं समझता, हम कंप्यूटर की लैंग्वेज नहीं समझते, ठीक है। सो ह्यूमन जबकि एबल है राइट, मतलब वो क्या कर सकता है, प्रोग्राम हाई लेवल लैंग्वेज में लिख सकता है। कंप्यूटर किसमें समझता है, मशीन लैंग्वेज में। तो एक यहाँ पे कंटिन्यूस नीड है कन्वर्जन की कि हमें high level to machine level, अभी देखो हमें खुद भी समझना है और हमें कंप्यूटर को भी समझाना है कि हम ये कहना चाहते हैं, हम ये इंस्ट्रक्शन देना चाहते हैं। तो अब जब उसको इंस्ट्रक्शन हमने ट्रांसलेट करके दी तभी तो वो समझ पाएगा ना, हाई लेवल लैंग्वेज तो वो समझेगा नहीं। कंप्यूटर कौन सी लैंग्वेज समझता है, मशीन लैंग्वेज। और पर हम मशीन लैंग्वेज से हम वापस से ह्यूमन लैंग्वेज में अगर हम समझना चाहते हैं तो तब भी हमें एक trasnlator चाहिए, ठीक है। सो जहाँ पे हमें trasnlator की ज़रूरत पड़ेगी तो इंस्ट्रक्शन लिखने के लिए कोड एडिटर्स की ज़रूरत पड़ती है, जो अ, अभी हम डिस्कस करेंगे। पर अभी हम क्या डिस्कस कर लेते हैं कि क्लासिफिकेशन क्या है प्रोग्रामिंग लैंग्वेज की। मतलब programming tools में ही ये सब आएगा कि आपकी लैंग्वेजेस कौन-कौन सी हैं, आपके trasnlator कौन से हैं और आपके प्रोग्राम डेवलपमेंट टूल्स कौन-कौन से हैं, ठीक है। सो क्लासिफिकेशन है जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज की, वो देखते हैं कि पहले कौन-कौन सी है। So it is very difficult for a human being to write instruction in the form of ones and zeros. So different type of computer programming language are developed to simplify the coding.
टू मेजर कैटेगरीज हैं कंप्यूटर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज की, कौन कौन सी, लो लेवल और हाई लेवल, ठीक है। मतलब मेजरली वो दो में ही डिवाइड होती है, पर लो लेवल में भी दो तरीके से आ जाती हैं, एक मशीन लैंग्वेज और एक असेंबली लैंग्वेज, जो कि हम देखेंगे। और ऑब्वियसली हमारे लिए ये इंस्ट्रक्शन लिखना बहुत, अ, इम-, मतलब वंस और ज़ीरो में क्या लिखेंगे, ऐड का अगर मान लो वन वन ज़ीरो है तो हमें हर कितना कुछ याद करना पड़ेगा। तो हमारे पास डिफरेंट डिफरेंट लैंग्वेजेस दी हुई हैं कोडिंग सीखने के लिए, जैसे C, C plus plus, Python, ये सब है आपके पास, ठीक है। सो लो लेवल लैंग्वेज क्या होती है, मशीन डिपेंडेंट लैंग्वेज होती है, और इसमें क्या होता है, मशीन लैंग्वेज इंक्लूड होती है और असेंबली लैंग्वेज, ठीक है। मशीन लैंग्वेज क्या यूज़ करती है, वंस और ज़ीरोज़ राइट करने के लिए इंस्ट्रक्शन को, जो कि कंप्यूटर सीधा समझ लेता है, ठीक है। बट मशीन लैंग्वेज में कोड लिखना बहुत मुश्किल है, क्योंकि हमें सारे ऑपरेशन कोड और मशीन एड्रेसेस क्या करने पड़ेंगे, याद करने पड़ेंगे। और यहाँ पे एरर मिलना भी बहुत मुश्किल है, क्योंकि अब आपने लिख दिया वन, अगर मान लो एक वन से ज़ीरो की भी गलती होगी तो आप कहाँ ढूंढोगे कि कहाँ मिला है, कहाँ है एरर, ठीक है। सो सिंप्लीफाई करने के लिए writing of code assembly language को डेवलप किया गया, जिसमें कुछ इंग्लिश लाइक वर्ड्स जोड़ दिए वंस एंड ज़ीरोज़ की बजाय। So but one major drawback of writing a code in this language क्या था कि को-, कोड क्या था, कंप्यूटर स्पेसिफिक था। So code written for one type of C P U can not be use for another type of C P U. मतलब कि एक मशीन के लिए ही था, अगर आपने एक मशीन में वो कोड लिख दिया तो आप दूसरी मशीन में, मतलब वो पोर्टेबल नहीं था, मतलब कि एक मशीन में ही यूज़ कर सकते हो, दूसरी मशीन के लिए आपको फिर से लिखना पड़ेगा, ठीक है। सो उसके बाद आपके पास क्या आई, फिर हाई लेवल लैंग्वेज आई, जो कि क्या है, मशीन इंडिपेंडेंट है, मतलब अगर आपने एक में लिख दिया तो आप दूसरी मशीन में भी उसको ईजिली रन कर सकते हो। So instruction are using English like sentences and each high level language follow a set of rules similar to natural language. So this language are not directly understood by the computer, hence यहाँ पे क्या, क्या ज़रूरत है, trasnlator की ज़रूरत है, ताकि वो हाई लेवल लैंग्वेज को किस में बदल सके, मशीन लैंग्वेज में, एंड वाइस वर्सा, ताकि कंप्यूटर भी समझ सके और हम भी समझ सकें, ठीक है। सो एग्जाम्पल क्या है हाई लेवल लैंग्वेज के, सी प्लस प्लस, जावा और पाइथन, ठीक है। अब आता है आपके पास language trasnlator. अभी आपने देख लिया programming tools में आप आए, आपने देखा कि आपके पास अलग-अलग लैंग्वेज हैं, मशीन लैंग्वेज है, असेंबली लैंग्वेज है, हाई लेवल लैंग्वेज है। पर अभी आपको कन्वर्ट करना है, क्योंकि हमें कंप्यूटर को समझाना है कि हम क्या बोलना चाह रहे हैं और हमें कंप्यूटर से समझना है कि वो हमें आउटपुट क्या देना चाह रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे trasnlator यूज़ होंगे। सो trasnlator क्या यूज़ होता है, to convert program written in assembly और high level language to machine language, ठीक है। सो जब program code written in assembly और हाई लेवल लैंग्वेज, उसको हम क्या बोलते हैं, जो प्रोग्राम असेंबली और हाई लेवल लैंग्वेज में होता है उसको हम क्या बोलते हैं, source code. The source code is converted by translator into machine understanding form, जिसको हम क्या बोलते हैं, ऑब्जेक्ट कोड। देखो आपके पास पहले कोई सोर्स कोड होगा, ठीक है, जो भी असेंबली और हाई लेवल लैंग्वेज में लिखा होगा, फिर एक trasnlator आएगा, उसको कन्वर्ट करेगा और उसको ऑब्जेक्ट कोड में बदल, बदल देगा, ठीक है। जैसे कि आप साइड में डायग्राम में देख सकते हो।
अगर आपको यहाँ पे डायग्राम दिख रहा है तो कोड हाई लेवल लैंग्वेज में था, फिर एक language translators आया, उसको किसमें बदल दिया, ऑब्जेक्ट कोड में, ठीक है। So as we have different type of computer languages, तो डिफरेंट डिफरेंट trasnlator यूज़ होंगे code to source code to machine. So three type of basically use होते हैं, assembler, compiler and interpreter. Assembler, compiler and interpreter. अब assembler तो आप समझ ही गए, that is use to convert the code written in assembly language to machine language, ठीक है, उसको हम क्या बोलते हैं, assembler. और जो आपके असेंबली लैंग्वेज को किसमें बदल देगा, मशीन लैंग्वेज में। So each assembler can understand a specific Microsoft processor instruction set only and hence the machine code is not portable. अब क्योंकि हर एक assembler सिर्फ पर्टिकुलर ही माइक्रो प्रोसेसर इंस्ट्रक्शन समझ सकता है, इस वजह से ये मशीन कोड पोर्टेबल नहीं है, मतलब ये एक सीपीयू का एक पे ही चलता है, ठीक है। सो अब हमें चाहिए जो हाई लेवल लैंग्वेज को मशीन में बदल दें फॉर एग्जीक्यूशन, तो वहाँ पे आता है compiler और इंटरप्रेटर। अब compiler भी कन्वर्ट करता है और अगर सारा कुछ सिंटैक्टिक रूल सब सही है तो ये एग्जीक्यूट कर देता है। फिर अगर एक बार ट्रांसलेट हो गया तो कंप्यूटर compiler की ज़रूरत नहीं है। तो इंटरप्रेटर क्या करता है कि वो एक, एक लाइन में ही करता है, जबकि compiler क्या करता है पूरे सोर्स कोड को एक बार में ही कर देगा, पर इंटरप्रेटर ट्रांसलेट करता है one line at a time instead of whole program at one go, ठीक है। सो इंटरप्रेटर क्या करता है, एक लाइन लेता है, उसको फिर एग्जीक्यूटेबल कोड में बदल देता है, और if the line is syntactically, syntactically correct so it repeat this step for all the lines. मतलब पहले एक लाइन देखेगा, फिर देखेगा इसका सिंटैक्स ठीक है, फिर करेगा नेक्स्ट, फिर देखेगा ठीक है, फिर करेगा नेक्स्ट, ठीक है। सो ऐसे चलता है। So interpreter is always needed whenever source code is to be executed. So ये हमेशा हमें चाहिए। अब नेक्स्ट आता है प्रोग्राम डेवलपमेंट टूल्स। अब देखो भाई, आपने लैंग्वेज भी सीख ली, आपने कन्वर्टर भी देख लिया कि उसको कन्वर्ट, पर लिखोगे किसमें, मतलब कुछ टूल्स होने चाहिए ना। So whenever we decide to write a program we need a text editor. हमें क्या चाहिए, एक एडिटर चाहिए। सो एडिटर एक software है जो हमें टेक्स्ट फाइल क्रिएट करने में हेल्प करता है, जहां हम अपनी इंस्ट्रक्शन और सो स्टोर कर सकते हैं फाइल को as a store code, source code, ठीक है। सो एक अप्रोप्रिएट trasnlator हम यूज़ करते हैं ताकि हम इसके, हमें उसका ऑब्जेक्ट कोड मिल जाए। So in order to simplify program development कुछ software हैं जिसको हम क्या बोलते हैं, इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट एनवायरनमेंट कंसिस्टिंग, जिसके पास टेक्स्ट एडिटर होंगे, बिल्डिंग टूल्स होंगे और उसके पास डीबगर भी होगा, मतलब अगर कोई एरर या बग आता है तो वो उसको फाइंड आउट कर लेगा। सो एक program can be type, compiled and debug from I D directly. Beside Python IDLE, मतलब और कौन कौन से हैं, नेटबीन्स, एक्लिप्स, एटम, ये कुछ एग्जाम्पल हैं आपके आई डीज़ के। So debugger as a name implies, मतलब वो software क्या करता है, डिटेक्ट करता है और करेक्ट करता है एरर्स इन सोर्स कोड, जो कि मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ। नेक्स्ट हमारा आता है application software.
Application software क्या होता है? देखो, जो system software है वो हमें प्रोवाइड करता है कोर फंक्शनैलिटी, ठीक है। अब डिफरेंट डिफरेंट यूज़र है, उनकी डिफरेंट डिफरेंट पर्पज़ के लिए वो कंप्यूटर यूज़ करेंगे, ठीक है। सो एक न्यू कैटेगरी ऑफ software हमें यहाँ पे यूज़ होती है एंड यूज़र के लिए। जो स्पेसिफिक software है जो वर्क करता है आपके उस पर टॉप ऑफ software सिस्टम, उसको हम क्या बोलते हैं? Application software, ठीक है। इसको भी हम दो ब्रॉड कैटेगरीज में डिवाइड कर सकते हैं। First is general purpose and second is customise application software. General purpose में क्या होता है कि जो डेवलप किया जाता है जेनरिक Application के लिए और बिगर ऑडियंस के लिए, इन जनरल हम उसको क्या बोलते हैं? जनरल पर्पज़ software. मतलब कुछ रेडीमेड Application software होते हैं जो हम end users as per their requirements use करते हैं। फॉर एग्जांपल देखो, स्प्रेडशीट टूल है, ठीक है, can be use by any computer user to do calculation और create account sheet. Adobe Photoshop है, जी I am P है, मोजिला है, आई ट्यून्स है। सो ये जनरल पर्पज़ में आते हैं, ठीक है, मतलब जो बिगर ऑडियंस के लिए किए हुए हैं। पर कुछ कस्टमाइज भी होते हैं, मतलब जो सिर्फ कुछ पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन या इंडिविजुअल के लिए बनाए गए हैं। They are better suited to the needs of an individual और organisation considering that they are design as per special requirement, ठीक है। फॉर जैसे कि किसी के लिए वेबसाइट बनाना, स्कूल मैनेजमेंट software बनाना, अकाउंटिंग software बनाना। So it is similar to buying a piece of cloth and getting a tailor made garment with the fitting colour and fabric of our choice. मतलब कि आपने कोडिंग, मतलब आपको रिक्वायरमेंट बता दी आपने कि यार मेरे को ऐसे ऐसे वेबसाइट बनवानी है, तो वहाँ पे जो भी होगा आपका स्कूल मैनेजमेंट software आपको चाहिए होगा। सो इट इट्स लाइक मतलब आपने एक कपड़ा ख़रीदा था, उसके बाद आपको एक क्या मिल रहा है, टेलर मेड गारमेंट मिल रहा है, जहाँ पे आपको सारा आपका जो रिक्वायरमेंट था वो कंप्लीट होके मिल रहा है, ठीक है। उसके बाद आता है proprietary और फ्री और open source software. सो कुछ डेवलपर हैं Application software के जो अपने सोर्स कोड को ऐसे ही दे देते हैं फ्रीली पब्लिक में, ताकि वो और भी डेवलप हो और इम्प्रूव हो सके। सो उन software को हम फ्री और open source software बोलते हैं। जैसे कि जो सोर्स है उबंटू का वो फ्रीली एक्सेसिबल है, कोई भी कर सकता है, अ, मतलब अपनी knowledge, required knowledge to improve, और उसमें कोई भी नई फंक्शनैलिटी ऐड कर सकता है। More example of F O S include करते हैं Python, Libre Office, Open Office, Mozilla Firefox. पर कुछ टाइम software फ्रीली अवेलेबल होते हैं पर उनका सोर्स कोड अवेलेबल नहीं होता, उनको हम freeware बोलते हैं, ठीक है। एग्जाम्पल क्या है freeware के? स्काइप, एडोबी रीडर एक्सेट्रा, ठीक है। So when the software is to be use has to be purchase from vendor. जब वेंडर से ख़रीदना हो जिसके पास कॉपीराइट है उस software का, उसको हम proprietary software बोलते हैं, ठीक है। मतलब वो उस पर उसका अधिकार है, वो उसका software है, तो वो आपको कुछ पैसों में ही देगा, ठीक है। तो एक software freeware भी हो सकता है, ओपन सोर्स भी और proprietary भी। अ, ये डिपेंड करता है टर्म्स एंड कंडीशन पे कि आपको कैसा चाहिए और उसके हिसाब से आप अपने software को एक्सेस कर सकते हैं, ठीक है।
एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि कंप्यूटर सिस्टम आपका application software के बिना काम कर सकता है, पर ये system software के बिना काम नहीं कर सकता। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि अगर विंडो ही करप्ट होगी, ऑपरेटिंग सिस्टम ही नहीं है तो कुछ भी नहीं चलेगा, बाकी सारे software भी नहीं चलेंगे। तो system software बहुत ज़रूरी है, पर application software हो ना हो ये आपके ऊपर टोटली डिपेंड करता है कि आप उसको कंप्यूटर को कैसे यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। सो हम एक बार और ओवरव्यू देख लेते हैं कि हमने क्या देखा था कि software देखा, फिर software की नीड क्या थी और उसके तीन टाइप्स थे, कौन-कौन से थे, system software, programming tools, application software. फिर हमने system software को देखा, उसके भी आगे तीन टाइप्स थे, operating system, system utilities और device drivers. फिर हमने देखा कि programming tools में क्या-क्या आते हैं, आपकी लैंग्वेजेस, आपके trasnlator और आपके डिवाइस टूल्स कौन-कौन से यूज़ कर रहे हो। नेक्स्ट आपका आता है application software, उसमें भी आपके दो टाइप्स था कि आप जनरल पर्पज़ यूज़ कर रहे हो या फिर आप अपने कस्टमाइज software को यूज़ कर रहे हो। फिर एक नॉर्मल आपके पास एक नोट है कि आपका फ्री और ओपन सोर्स कौन सा होता है और proprietary, proprietary में क्या था कि जो कॉपीराइट है किसी के पास वो वाला software, अगर फ्री है तो freeware है तो आपके पास फ्री यूज़ करने के लिए, पर उसका सोर्स अवेलेबल नहीं है, और अगर ओपन है तो वो आपके लिए फ्री भी है और आपके पास उसका सोर्स भी अवेलेबल है ताकि आप उसको कस्टमाइज़ कर सको, आप उसको और इम्प्रूव कर सको। तो I hope आपको ये समझ में आया होगा software. हमारे चैनल के साथ बने रहें, मैं जितनी भी वीडियोस हैं अपलोड करने की कोशिश करूँगी, और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करें। Thank you.